सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Umesh tech support YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग अपनी जो कि Pendrive की कोई वीडियो जिसको आप अपने Laptop में डालना चाहते हो तो कैसे डाल सकते हो, ये आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपना Pendrive जो है कि अपने Laptop से कनेक्ट कर लेना है। जो आपका यूएसबी पोर्ट दिया गया है आपके Laptop में, साइड में देखना, वहाँ पर आपको उसको लगा देना, वो कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद इसको आपको ओपन करना है। जैसे ये ओपन होता है कुछ इस तरीके से ये ओपन हो जाएगा। My computer आपको ओपन करना होगा और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो आपने भी Pendrive यहाँ पर कनेक्ट कर रखा है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर जैसे Pendrive के अंदर आपको कोई वीडियो पड़ा तो सबसे पहले आपको Pendrive को ओपन करना है और यहाँ पर मान लीजिए जैसे ये एक मेरे पास ये वाला वीडियो है, इसको मुझे अपने Laptop में डालना है। तो अभी यहाँ पर आपको पहले तो इस पर लेफ्ट क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है और फिर यहाँ से आप इसको कॉपी कर सकते हो इस तरीके से। लेकिन मान लीजिए यहाँ पर बहुत सारी आपकी वीडियोज़ हैं, फॉर एग्जांपल ये सारी वीडियोज़ हैं, ठीक है, अभी तो वैसे नहीं है, लेकिन मान लीजिए अगर ये सारी वीडियोज़ हैं सभी को मुझे डालना है तो यहाँ पर एक तो आप शॉर्टकट की अपना सकते हो, जैसे कंट्रोल प्लस ए दबा करके इन सभी को सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे आप कंट्रोल प्लस ए दबाओगे ये ऑटोमेटिक सारी जब जो भी होंगे फोटो वीडियो एम जो भी होगा वो सब कुछ एक साथ सिलेक्ट हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए आपको सब कुछ नहीं सिलेक्ट करना है, सिर्फ यहाँ पर एक ये वीडियो लेना है और फिर फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक इसको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कंट्रोल बटन दबा करके रखना है, इसको एक बार सिलेक्ट, इस पर एक लेफ्ट क्लिक करना है माउस से। उसके बाद फिर आप यहाँ पर बीच में जो भी चीज़ सिलेक्ट करना है उस पर आपको लेफ्ट क्लिक करना है माउस से, वो सिलेक्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। उसके बाद अब आपको यहाँ पर जो आपने सिलेक्ट कर रखा है, यहाँ पर आने के बाद आपको अपना राइट क्लिक करना है माउस में। जैसे आप राइट राइट क्लिक करते हो उसके बाद फिर आपको यहाँ पर कॉपी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप कॉपी के ऊपर क्लिक करते हो उसके बाद फिर अब आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आप अपने जिस भी ड्राइव में इसको डालना चाहते हो उस ड्राइव को आप ओपन कर लो। अपने जो Laptop में आपने हार्ड ड्राइव हार्ड ड्राइव जो लगा रखी है उसके अंदर आपको आ जाना है इस तरीके से। यहाँ पे आने के बाद अब आप जहाँ पर भी जिस भी फोल्डर के अंदर इसको आप पेस्ट करना चाहो उस फोल्डर के अंदर आप इसको पेस्ट कर सकते हो, और अगर आपको कहीं बाहर पेस्ट करना है तो आप बाहर भी पेस्ट इसको कर सकते हो, ठीक है। तो अभी चलिए मैं किसी एक फोल्डर के अंदर जा कर के इसको पेस्ट कर देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर ये वाला मेरे पास एक फोल्डर खाली पड़ा हुआ है, इसके अंदर आ गया हूँ मैं। और यहाँ पर आने के बाद जैसे आता हूँ मैं, यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर पेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप पेस्ट के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर ये पेस्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से, और आपकी जो वीडियोज़ है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, आपके यहाँ पर Laptop के अंदर आ चुके हैं Pendrive से। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ comment करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, अगर इसके अलावा अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। मेरा जो इंस्टाग्राम का यूआरएल है वो आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा।